बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my channel Stitching Craft. कैसे हैं व्यूअर्स? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको Simple Shirt Cutting सिखाऊंगी जो आप इजीली घर में Cutting कर सकते हैं। सबसे पहले हमने फ्रंट, बैक और स्लीव्स को अलहदा Cutting कर लिया है, अलहदा तीन पीस कर लिया है। अब हम फ्रंट और बैक की लेंथ का नाप करेंगे। एक्स्ट्रा कपड़ा ऊपर से निकाल सकते हैं तो ऊपर से निकाल दें, अगर नेक डिज़ाइन नहीं बना हुआ तो आप ऊपर से easily निकाल सकते हैं, अदरवाइज़ आप नीचे से भी निकाल सकते हैं, दामन की साइड से भी निकाल सकते हैं। लेंथ को नाप बराबर करने के बाद हमने फ्रंट साइड को प्रेस किया है सेंटर से, और जो बैक साइड है, सबसे पहले आपने देखना है कि बैक साइड पर कोई सेंटर में कोई बेंच वगैरह नहीं है, तो आप इसका दामन आप साइड से निकाल सकते हैं इस तरीके से। आपके पास कोई नाप है तो आप उसके साथ easily कर सकते हैं Cutting. ये देखें, सबसे पहले आपने दामन को माप करना है। देखें इस तरीके से एक इंच एक्स्ट्रा रखकर दोनों तरफ से एक एक इंच एक्स्ट्रा रखेंगे। उसके बाद हम Cutting करेंगे। ये देखें इस तरीके से आप इस तरीके से फोल्ड करके भी आसानी से Cutting कर सकते हैं। कुछ कपड़ों को खींचा भी जा सकता है, उससे भी सीधी Cutting होती है। ये देखें मैंने बैक साइड निकाल ली है। हमारे पास ये पीस एक्स्ट्रा easily सीधा पीस निकल आता है, जिससे हम बच्चों के फ्रॉक या कोई भी यूजेस में कर ला सकते हैं इसको। ये हमारी बैक साइड है। बैक साइड को सेंटर से इस तरह फोल्ड करके बिल्कुल स्ट्रेट रख दें। अगर कोई प्रिंटेड कपड़ा है तो आप उसको यही ध्यान में रखें कि इसका प्रिंट फूलों का ऊपर की तरफ आए। ये देखें इस तरीके से, ये देखें फ्लावर बने हुए हैं, इसका रुख ऊपर की तरफ आए। शोल्डर पर शोल्डर इस तरफ से Cutting करनी है। बैक साइड इसके ऊपर आप फ्रंट साइड रखेंगे।
ये देखें, इस बात की तसल्ली कर लें कि फ्रंट बैक बिल्कुल बराबर हैं। आप चाहें तो इधर से फ्रंट की Cutting भी कर लें ताकि एक्स्ट्रा दामन आपको इधर इस तरीके से निकल आए। बैक वाले दामन को ऊपर रखते हुए हम एक्स्ट्रा कपड़ा साइड वाला भी निकाल देंगे। ये देखें, इस तरीके से बराबर करके। ये देखें, अब हमने फ्रंट बैक रेडी कर लिया है। अब हम Cutting करेंगे। अगर आपके पास नाप है तो आप बहुत ही easily Cutting कर सकते हैं। बाई इंच भी कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। ये देखें, मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताने वाली हूँ। ये देखें, इस तरीके से आप Shirt को Cutting वाले कपड़े के बिल्कुल ऊपर ही रख लें। ये देखें इस तरीके से। ये देखें, शोल्डर से लेकर आखिर तक आप फिटिंग हर जगह से आप बराबर करके इसको ऊपर रख लें। ये देखें इस तरीके से। आप चाहें तो माप वाली Shirt को बाई इंच भी आप मेजरमेंट करके Cutting कर सकते हैं। अदरवाइज़ सिंपल तरीका जो आमतौर पर सीखने वाली बच्चियां आराम से यूज़ करके सीख सकती हैं। ये देखें इस तरीके से हम ये स्लीव्स वाली साइड हम ऐसे ऊपर करेंगे। ये देखें इस तरीके से हमारी बगल वाली साइड प्रोमिनेंट हो जाती है। ये देखें हाफ इंच के गैप पर हम इस तरीके से Cutting करेंगे। ये देखें साइड वाला कपड़ा एक्स्ट्रा नहीं है इसलिए हम बहुत थोड़ी सी Cutting करेंगे। ये देखें अब हम चौक वाली साइड चौक का निशान इस तरीके से कट लगाएंगे ताकि आपको चौक बनाने में आसानी हो जाए, ऊपर नीचे ना हो जाए। ये छोटी सी Cutting करते होते हैं। ये देखें इस तरीके से।
ये देख, अब हम बैक साइड को अलहदा करके फ्रंट के शोल्डर की Cutting करेंगे। ये देखें, बैक साइड इस तरह होती है, हल्की सी कमान की शेप में, और फ्रंट साइड आपको मैं इंची टेप चौक से बताती हूँ। ये देखें, फ्रंट साइड एक इंच डीप Cutting होती है। ये देखें, हल्का सा टर्न करते हुए एक इंच पे ले आएंगे, यहाँ पे एक इंच।
ਸਵੇਰੇ ਦੀ ਜੋ ਬਾਲ ਪਰਸੋਂ ਦਾ ਉਹਦਾ ਪੁੱਤ ਵੀ ਜੋ ਅਹਿਮਦ ਦਾ ਅਹਿਮਦ
ये देखें, इस तरीके से आप इतनी Cutting निकालेंगे। ये हमारी फ्रंट साइड रेडी हो गई है।
ਬਾਹਾਂ ਦੀ।
शोल्डर हाफ पॉइंट पर हम इसकी Cutting यहाँ से डीप करेंगे। ये देखें यहाँ से, ये देखें हमारी Shirt Cutting तकरीबन रेडी हो गई है। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान आसानी से आप इसे easily घर में Cutting कर सकते हैं। इसके अलावा स्लीव्स की Cutting आप करेंगे। ये देखें, स्लीव्स का भी इसी तरह करेंगे। Shirt के स्लीव्स के मुताबिक हम उसकी लेंथ का नाप करेंगे। ये देखें, एक इंच एक्स्ट्रा आगे पाइपिंग वगैरह करने के लिए, सिलाई के लिए, बाकी एक्स्ट्रा कपड़ा हम अलहदा कर देंगे। ये देखें, आप Shirt की बगल का साइज़ चेक करें। आमतौर पर ये आठ से नौ इंच होती है, फिर भी आपके पास Shirt है इसलिए Shirt की Cutting पे नाप हो रहा है, इसलिए ये देखें Shirt को ही नाप के तौर पर यूज़ करेंगे। ये देखें, इस तरीके से आप एक्स्ट्रा कपड़ा अलहदा काटेंगे। अब लेंथ करने के बाद हम इधर बगल की साइड की Cutting करेंगे। ये देखें, इसको थोड़ा सा तिरछा करते हैं इस तरीके से। ये देखें, इस तरीके से। बाज़ लोग इसको यहाँ से कमान की साइड पे कर लेते हैं, इधर से गुलाई करते हैं, वो फिटिंग में सही नहीं रहती। ये Cutting सबसे अच्छी है। ये देखें, हमारी स्लीव्स की Cutting भी रेडी है।